हलो यूरिवन स्वागत है आप सभी का एक बार फिर एक नए वीडियो में जिसमें आज हम जानेंगे कि कैसे हम खर पर मिलने वाले नमक का उप्योग करके पानी का उप्योग करके और थोड़े से गुलाब जल का उप्योग करके अपने चेहरें को सुंदर और सुंदर ये से भरभूर मतलव निखार अपने चेहरे पर लासकते हैं, इससे पहले दोस्तों आप यदि इस चैनल पर नएई हैं और आप यह वीडियो पहले बार देख रहे हैं तो आप नीचे subscribe कर लाल बटन दबा कर इस वीडियो को subscribe कर लें इस channel को subscribe कर लें ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियो देखते free एंगे इसका कोई charge नहीं है और आप इससे हमारी तमाम वीडियो देख पाएंगे जहां हम बनाने आने वाले यह जब हम बना चुके हैं चलिए आज हम इस नुसके के पारें बाते करते हैं इससे पहले आप लोग उसे रिक्वेस्ट ही के दिए आप इस नुसके को देख रहें हैं इसमें फ्ज Buddhist खोट ले लिया यहाँ मैं इसमें आप पानी मिला ले पाहль उतना ही मिला उनला इसमें घीला को भी घीला हो इसमें एक स्पून नमक और डाल दें, यह आपने डाला, तो यह इस परकार से थोड़ा गाड़ा हो जाएगा, आप देख सकते हैं, यह पूरा गीला नहीं है, तरल नहीं है, लेकिन हाँ, पानी के द्वारा यह इस परकार से हो गया, अब आप जब इसे पूरी तरीके से घोट लें, तो आप क्या करें कि अपने चहरे पर इस परकार से इसकी मसाज करें, जैसे कि मैं यहां पर कर रहा हूँ, यह, तो इससे क्या करेगा, यह आपके चहरे के जितने दाग, धब्बें, गिलो है, उसे पूरी तरीके से खतम करेगा, आपकी जो पिंपल्स होगी, यदि आपको तो आप इसका उप्योग ना करें आपको पिंपल्स होगी तो इस तोड़ा दर्द आपको दे सकता एसा करने के बाद आप थोड़ा सा गुलाब जल आपके चेहरे पर लगा ले आसा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा यदि अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर करें इस चैनल को सेयर करें दोस्तों को साथ जरूर इस वीडियो को बारे में बताएं और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागा थे इस चैनल पर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें थैंक्यू वेरी मच फूर वाचिंग